नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उसका नाम है herpes simplex virus. ठीक है, herpes simplex virus का मतलब है एक ऐसा वायरस जो जेनाइटल एरिया में या फिर हमारे mouth सोर या लिप सोर प्रोड्यूस करते हो। यानी कि सोर कहने का मतलब एक तरीके से आप देखेंगे लिप के साइड पे कटा कटा सा महसूस होता है, टंग के नीचे कटा हुआ, लिप के अंदर वाले इनर लिप में कटा हुआ महसूस होता है, या जेनाइटल एरियाज़ में या रेक्टल एरियाज़ में ये कटा हुआ कुछ महसूस होता है, छोटे छोटे दाने से निकल जाते हैं। वो जो symptoms आते हैं जिस वायरस के कारण आते हैं उसी वायरस का नाम है herpes simplex virus. ये वायरस कैसा है, कैसे काम करता है, इस कितने तरह का होता है, इसकी पूरी प्रॉपर्टीज़ क्या है, हम एक एक करके सारी चीज़ को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इसका स्ट्रक्चर की अगर हम ध्यान दें इस वायरस का, तो इस वायरस के अंदर तीन पार्ट है। मेनली हर एक वायरस के तीन पार्ट होता है। इसका एक जीनोमिक पार्ट है, इसका एक कैप्सिड वाला कोर वाला पार्ट है, और इसका एक आउटर मोस्ट जो कवरिंग वाला पार्ट है वो। जो जेनेटिक पार्ट है या जेनेटिक मटेरियल है, इसमें जो डीएनए पाया जाता है और वो डबल स्ट्रैंड में पाया जाता है और लीनियर डीएनए होता है, कोई सर्कुलर डीएनए ऐसा कुछ नहीं होता। इसमें linear DNA double stranded DNA पाया जाता है, यानी इसका जो जेनेटिक मटेरियल है वो डीएनए है। फिर इसके इस जेनेटिक मटेरियल को जो प्रोटेक्ट किए हुए हैं या जो इसके जेनेटिक मटेरियल को प्रोटेक्ट करके रखता है, इसके चारों तरफ बाहर एक प्रोटीन की लेयर होती है, कवरिंग होती है। इस प्रोटीन के लेयर को हम कैप्सिड बोलते हैं, जो इसका कोर वाला पार्ट है, और इस कैप्सिड को बाहर से कवर किया हुआ रहता है जिसको एनवेलप बोलते हैं। और इस एनवेलप का फॉर्मेशन या डेवलपमेंट तभी होता है जब किसी पैथोजन, जब ये पैथोजेनिक रूप में आता है, that means किसी होस्ट सेल के अंदर जब ये एंटर करता है तो इसके सेल मेम्ब्रेन से अटैच होकर इसके ऊपर जो रिसेप्टर्स होते हैं, इस रिसेप्टर से बाइंड करने के लिए इसको चाहिए होता है स्पाइक इस पे होते हैं, और इस स्पाइक की मदद से ये इसके ऊपर ये ऐसे स्पाइक होते हैं, इस स्पाइक की मदद, ये प्रोटीन नेचर का बना होता है, हम जानते हैं हर एक वायरस में हम देखते हुए आ रहे हैं। और इसी में बहुत सारे रिसेप्टर्स पाए जाते हैं। रिसेप्टर कुछ भी नहीं है, प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, और यही प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल इसी से बाइंड करता है इसके रिसेप्टर से, सेल होस्ट के सेल मेम्ब्रेन के रिसेप्टर से, और फाइनली अटैच होकर अंदर जाता है और ये डिग्रेड हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से इसके तीन पार्ट है ये। अगर इसके एनवेलप की बात करें तो इस, इसकी दो चीज़ें मिलके बना हुआ है, एक लिपिड से और दूसरा बना हुआ है प्रोटीन से। एक लिपिड का बना हुआ है, लिपिड में ये बाई लेयर है, यानी डबल लेयर वाला है ये, और जो इसका प्रोटीन वाला पार्ट है, ये प्रोटीन वाला पार्ट ये मेनली ग्लाइकोप्रोटीन का बना होता है, ठीक है। जो स्पाइक के रूप में यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको, ये प्रोटीन वाला पार्ट है ये, ठीक है। लिपिड के रूप में जो नज़र आ रहा है वो ये, ये वाला लेयर वाला पार्ट है ये। तो इसी के हेल्प से ये अंदर जाता है और सेल के अंदर जैसे एंट्री करता है वैसे ही इसका एनवेलप वाला पार्ट ब्रेक डाउन कर जाता है, क्योंकि यहाँ पे वैक्यूल्स होते हैं और वो एंजाइम रिलीज़ करते हैं और इसके एनवेलप को, बाहर के जो एनवेलप होती है इसको कवर किया हुआ जो रहता है इसको तोड़ देता है और फिर फाइनली इसके साथ साथ इसका जो कैप्सिड मॉलिक्यूल होता है ये भी टूट जाता है और फिर इसका डबल स्टैंडर्ड जो डीएनए होता है ये बाहर निकल जाता है। और ये इसका डबल स्टैंडर्ड जो डीएनए आता है जब बाहर निकलता है फिर फाइनली ये न्यूक्लियस के अंदर, होस्ट के न्यूक्लियस के अंदर जाता है और होस्ट के न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर जाके उसके साथ रेप्लिकेशन करता है और उसके मशीनरीज को, उसके मैकेनिज्म को, रेप्लिकेशन करने वाले मैकेनिज्म को अपनाता है और फिर अपने बहुत सारे इसके प्रोगेनी प्रोड्यूस करता है और फिर फाइनली जैसे प्रोगेनी, प्रोगेनी प्रोड्यूस हो जाता है वैसे ये बाहर निकल जाता है, या तो एक्सोसाइटोसिस के थ्रू या फिर कोई और मोड के थ्रू या फिर सेल मेम्ब्रेन को पंक्चर करके बाहर आ जाता है ये, इसको ब्रेक डाउन करके। इस तरह से इसका रेप्लिकेशन होता है और उसमें इसके तीनों पार्ट का ये रोल होता है। हम एक एक करके इसकी ज़रा देखें, इंट्रोडक्शन देखते हैं। तो herpes simplex virus are ubiquitous virus और हो, दूसरा है होस्ट अडेप्टेड पैथोजन। यूबिक्यूटस कहने का मतलब है एक ऐसा वायरस जो केवल एक रीजन पे नहीं पाया जाता हो, वो वर्ल्ड वाइड लेवल पे पाया जाता हो, यानी मैनी कंट्रीज़ में पाया जाता हो, एक से अधिक प्लेसेस पे पाया जाता हो, एक से अधिक पर्सन में पाया जाता हो। यानी कि एपिडेमियोलॉजी, एपिडेमियोलॉजिकली देखा जाए तो जो बहुत वास्ट हो, यानी कि इस कंट्री में भी है, दूसरे कंट्री में भी, तीसरे कंट्री में, यानी जो कई सारे दो या दो से अधिक कंट्री, कंट्री में जो फैला हुआ हो, कई सारे कंट्री में जो फैला हुआ हो, उसी चीज़ को यूबिक्यूटस बोलते हैं। तो herpes simplex virus है, ये ऐसा ही वायरस है, ये ऑलमोस्ट ऑल ओवर वर्ल्ड में ही फैला हुआ है। होस्ट अडेप्टेड पैथोजन है। होस्ट अडेप्टेड पैथोजन कहने का मतलब है एक ऐसा पैथोजन कि जिस होस्ट को ये, जिस होस्ट सेल में चला जाता है, यानी जिसके अंदर चला गया उसको अडेप्ट कर लेता है, यानी वो अपने आप को उस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग ढाल लेता है। यानी कि जिसके बॉडी के अंदर ये एंटर किया उसके बॉडी का जो भी होम्योस्टेसिस है, इंटरनल एनवायरनमेंट है, उसके अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल लेता है। तो इसको ज़्यादा दिक्कतें नहीं होती किसी होस्ट के अंदर रहने के लिए, यानी होस्ट के होस्ट अडेप्टेड पैथोजन है ये। दूसरा, cause of wide variety of disease states, यानी कि जब किसी होस्ट के अंदर एंटर करता है तो केवल एक तरीके का नहीं, कई तरह के डिजीज़ ये कॉज करता है, कई तरह के पैथोफिजियोलॉजी देखने को मिलती है और कई तरह के इसके अंदर डिजीज़ के स्टेट्स नज़र आते हैं, इसीलिए ऐसा बोल दिया गया है।
अब इसके कंपोनेंट्स की बात करें, जैसे कि हमने देखा है, तो पहला चीज़ है एनवेलप। एनवेलप क्या है? आउटर मोस्ट लेयर है। दूसरा है made up of protein and lipid bilayer, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक्ट एज अटैचमेंट या entry to the host cell. ये अटैचमेंट और एंट्री करने, करने के लिए मेनली ये एनवेलप का काम होता है, ताकि वो अटैचमेंट कर ले किसी होस्ट के सेल मेम्ब्रेन से और अंदर जा सके, मतलब एंट्री कर सके। और एंट्री करने के इसका एक ही मकसद होता है, एक से दो मकसद होता है। पहला मकसद तो यही होता है कि उस सेल के अंदर जाए, उसके मैकेनिज्म को, जो रिप्लिकेशन करने का मैकेनिज्म है, क्योंकि वायरस के पास तो अपना कोई मैकेनिज्म नहीं है, क्योंकि उसके पास एंजाइम्स की कमी है और एसेसरी प्रोटीन की कमी होती है। तो एसेसरी प्रोटीन नहीं है और एंजाइम्स नहीं है जो रिप्लिकेट कर सके उसको, तो उसको किसी दूसरे होस्ट का सहारा लेना पड़ता है। जब होस्ट का सहारा लेगा तो उसके अंदर एंट्री करनी पड़ेगी, और एंट्री करने के लिए उसके पास कुछ न कुछ चाहिए, तो इसी एनवेलप के सहारे ये एंट्री करता है। एनवेलप के स्पाइक पे प्रोटीन पाए जाते हैं और प्रोटीन से अटैच करके इसके, अ, जो रिसेप्टर्स होते हैं अंदर जा चले जाते हैं। तो इससे अंदर घुस गए और अंदर जाने के बाद ये अपना जो, अ, रेप्लिकेशन है करवा सकता है। दूसरा, अगर किसी होस्ट सेल को मारना होता है, इसको रप्चर करना होता है सेल मेम्ब्रेन को, तब ये अपना एनवेलप डेवलप करता है, यानी दो केसेस में करता है, मोस्टली रेप्लिकेशन के लिए करता है। अगर इसके कोर वाले पार्ट को देखा जाए तो कोर वाले पार्ट को हम कैप्सिड बोलते हैं, जो कवर है, जैसे कि मैंने बताया, it is complex molecule of protein, यानी प्रोटीन के कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स होते हैं। Protect genome of virus, virus का जो जीनोमिक पार्ट है, चाहे वो आरएनए या डीएनए हो, यहाँ पे इस वायरस का जो जीनोमिक पार्ट है वो डीएनए, वो भी डबल स्ट्रैंड में और लीनियर है, तो इसको प्रोटेक्ट करके रखता है। ठीक है, अगर इसको जीनोम को देखें तो जीनोम क्या होता है, यानी कि इसका जेनेटिक मटेरियल, तो double stranded D four double S four strand double stranded linear DNA होता है। और वायरस की अगर हम टाइप के बारे में बात करें तो इन सभी कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे, और वायरस को ट्रेड, इस वायरस को, herpes simplex virus को ट्रेडिशनली बहुत पहले से ही दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, और इसके डिवाइड करने का बेसिस रखा गया है वो किस लोकेशन पे अफेक्ट करता है, यानी बॉडी के किसी होस्ट के कौन से पार्ट को अफेक्ट करता है। तो इसी बेसिस पे इसके दो पार्ट, दो पार्ट में डिवाइडेड किया गया है। नॉर्मली इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि इसके जेनेटिक मटेरियल या इसमें प्रोटीन में कुछ ज़्यादा चेंजेज है, ऐसा कुछ नहीं है। इसको ट्रेडिशनली तौर पे ही शुरू से ही इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया, यानी टू टाइप्स इसके बनाए गए हैं उनके अफेक्टिंग साइट्स के बेसिस पे, कौन किस साइट्स को अफेक्ट करता है। तो इसके टाइप्स दो तरह के बन जाते हैं, पहला टाइप वन और दूसरा टाइप टू। टाइप वन को herpes simplex virus type one, one के नाम से बोलते हैं, और टाइप टू को herpes simplex virus 2 के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम दोनों को देखें एक एक करके तो herpes simplex virus जो टाइप 1 है ये मेनली हमारे बॉडी के उस पार्ट को अफेक्ट करता है जो हमारा mouth हो या लिप्स हो। यानी लिप्स के इस तरफ आप देखेंगे कुछ ब्लिस्टर्स नज़र आएंगे, कुछ पैचेस नज़र आएंगे, थोड़े थोड़े से हो जाता है। जिस समय इस समय आम का सीज़न है, कुछ लोगों को जब कच्चा आम, आम खाते हैं तो उन्हें लगता है कि यहाँ पे काट लिया है कुछ ऐसा ऐसा लगता है और छोटे छोटे से दाने आ जाते हैं। या किसी को बुखार आता है तो बुखार में, फीवर में भी उस समय दाने से निकलने लग जाते हैं। या किसी को नॉर्मली ऐसे साइड में दाने, इधर से दाने ऊपर, इधर इधर, यानी लिप्स के अराउंड या टंग्स के नीचे या गम्स के नीचे, यानी mouth वाले पार्ट में या लिप्स वाले पार्ट में आप देखेंगे दाने आएंगे, आते हैं, कटे कटे दाने होते हैं और पेनफुल होते हैं। कई दफ़ा आँख के नीचे भी आ जाता है, गाल पर भी होता है। तो ये फेस वाले रीजन पे और जो mouth वाले रीजन पे या लिप्स वाले रीजन पे जो भी ये दाने या सोर प्रोड्यूस करते हैं, इसको मेडिकल टर्म में सोर बोलते हैं। ये सोर प्रोड्यूस कर जो भी वायरस के कारण होता है वो टाइप 1 होता है। Herpes simplex virus type 1 के कारण वो सोर प्रोड्यूस होता है, तो वही है। और ये दूसरा दाने वहाँ पर भी होते हैं जो जेनाइटल रीजन होते हैं। जेनाइटल रीजन पे जैसे कि एनस वाला रीजन हो गया, पेनिस या वजाइना वाला रीजन हो गया, दोनों जांघों के बीच की जो रीजन होती है वहाँ पर भी दाने होते हैं। हर एक दाना को दिनाई या कुछ इस तरीके से लोग बोल देते हैं गांव देहात में, बट ऐसा होता नहीं है। वो कुछ वायरल भी होते हैं, कुछ फंगल भी होते हैं। तो वो ब्लिस्टर के रूप में नज़र आएंगे। ब्लिस्टर कहने का मतलब है उसके अंदर ऐसा लगेगा जैसे कि पानी भी अंदर भरा हुआ हो, यानी कि आप उसको दबाएंगे तो फट के उसके अंदर से कुछ मवाद टाइप का वाटरी उसमें रिलीज़ होगा, और सभी में वाटरी रिलीज़ नहीं होता है। तो जो herpes simplex virus से अफेक्टेड रीजन होगा आप देखेंगे उसमें से वाटर रिलीज होता है, जैसे कि मुंह में दाने पड़ जाते हैं ना, मुंह में छाले पड़ना, तो वही है herpes simplex virus का symptoms में। छाले पड़ते हैं तो आप देखेंगे उसमें से पानी से निकलता है। तो जिसमें से जिस दाने से पानी से निकले, कई सारे पैचेस हो, कई सारे ब्लिस्टर के फॉर्म में हो, डल के रूप में हो, उसको आप समझे कि herpes simplex virus का है। लेकिन अगर जिसमें पानी वगैरह ना निकलता हो तो वो फंगल भी हो सकता है, कोई और रीजन से भी हो सकता है, बैक्टीरियल भी हो सकता है, ठीक है। तो टाइप 1 क्या होता है, ये एसोसिएटेड विद ओरोफेशियल डिजीज़, यानी कि ओरल और फेशियल से जुड़ा हुआ है, यानी कि या तो मुंह, मुंह में या फिर आपके लिप्स वाले रीजन में होंगे, टंग्स में होंगे, गम्स में होंगे, या फिर आपके फेस वाले रीजन पे, आंखों के नीचे भी किसी के आ जाते हैं, गाल पे आ जाते हैं, किसी नाक के नीचे आ जा आ जाता है। इस तरीके से ये देखने को आपको मिल सकता है। Causes sore around mouth and lips, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
ये मेनली जो सोर यानी कि वही दाने मैं बता रहा हूँ, जो पैचेस के रूप में कटे फटे दाने आपको नज़र आएंगे, वो mouth और लिप्स के चारों तरफ ये ज़्यादा नज़र आते हैं। Can cause genital herpes, ये नहीं है कि केवल ये mouth और फेशियल रीजन पे ही अटका हुआ है, ये जेनाइटल रीजन में भी कॉज कर सकता है, बट जेनाइटल रीजन में ये बहुत कम करता है। इसकी डोमिनेंसी जेनाइटल रीजन में ना होने के बजाय फेस और mouth वाले रीजन पे ज़्यादा रहता है, यानी कि ये ज़्यादा तौर पे फेस और mouth वाले रीजन को ही अफेक्ट करता है, इसलिए टाइप वन के नाम से है। और जो दूसरा वाला है वो मेनली जेनाइटल रीजन को कॉज करता है, mouth और लिप्स वाले रीजन को बहुत कम कर सकता है। उसका ये भी मतलब नहीं कि mouth और फेस वाले रीजन में बिल्कुल कॉज नहीं करेगा, ऐसा नहीं है, वो भी कर सकता है, लेकिन वो डोमिनेंट रूप में नहीं है, ठीक है। Can cause genital herpes, यानी कि genital herpes यानी कि जेनाइटल पार्ट्स में भी ये कॉज कर सकता है, बट मेन नहीं करेगा। symptoms अगर देखें तो अपीयर एज ब्लिस्टर, ब्लिस्टर यानी कि वही चकत्ते के जो तौर पे, यानी कि जैसे जल जाता है, देखते हो ना मुंह में जैसे छाले हो जाते हैं, आप में से आ, किसी न किसी को हुआ होगा या किसी न किसी को आपने देखा होगा, जो छाले वाले पड़ जाते हैं लिप्स के चारों तरफ बुखार लगने के बाद या अलग अलग केसेस में, तो आपने देखा होगा ब्लिस्टर के फॉर्म में होता है, एक ब्लिस्टर या मल्टीपल ब्लिस्टर के रूप में आपको देखने को मिल सकता है अराउंड अफेक्टेड एरिया, जहाँ पर भी ये होता है। टाइप टू में देखें तो टाइप टू को herpes simplex virus 2 के नाम से भी जानते हैं और यह associated with genito rectal region, यानी कि जहाँ पे रेक्टल डिजीज सॉरी, यानी कि जहाँ पे जेनाइटल रीजन है और रेक्टल रीजन है वहाँ पे ये मेनली होता है। Cause sore around genito rectal areas, यानी कि ये वहाँ पे सोर प्रोड्यूस करता है जो जेनाइटल और रेक्टल एरियाज है उस जगह पे। Can cause orofacial herpes, यानी कि ओरल और फेशियल herpes ये प्रोड्यूस कर सकता है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जेनाइटल पे है तो वहीं पे रिस्ट्रिक्टेड है, ऐसा कुछ नहीं है, बट डोमिनेंटली ये जेनाइटल और रेक्टल एरियाज पे काम करेगा, बट अगर देखा जाए तो ये ओरोफेशियल herpes भी कॉज कर सकता है। symptoms अगर देखें तो ब्लिस्टर और मल्टीपल ब्लिस्टर इसका अपीयर हो सकता है अफेक्टेड एरियाज पे ये, ठीक है। तो इस तरीके से herpes simplex virus ये है और herpes simplex virus से होने वाले डिजीज़ कौन से हैं वो हमने देख लिया। अगले वीडियो में हम आपसे मिलेंगे वायरस के जो ट्रीटमेंट होते हैं, कौन-कौन से वायरस है और उससे होने वाले डिजीज़ है, तो जो कॉमन जो एंटीवायरल ड्रग्स है वो कैसे काम करता है और अगर वायरस से होने वाली कोई डिजीज़ आ जाता है तो उसको हम कैसे ट्रीट करेंगे, कौन-कौन से ड्रग्स चलाएंगे, तो कुछ बेसिक ड्रग के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया।